ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है तुला राशी वालू अब चार अगस्त से दस अगस्त याने किन सात दिनों में पूरे गाउं सहर में तुमारा नाम गूजेगा जा दोस्तू इन सात दिनों में आपको यह खुसकबरी पागल कर देगी जा दोस्तू इन सात दिनों में चार चांद लग जाएंगे आपकी जिन्दकी में जा दोस्तू आपके लिए चार अगस्त से दस अगस्त याने किन सात दिनों का समय अतियंत महत्पपून और बहुती अच्छा समय रहने वाला है जा दोस्त इन दिनों आपको बहुत बड़ी खुसकवरियों की प्राप्ती होने वाली है जा दोस्तो आपको इस वीडियो में आपको आपकी राशी की चार अगस्त से दस अगस्त याने किने साथ दिनों के महाराशी फल्क के बारे में बताने वाले हैं कि ये साथ दिन आपके लिए किस प्रिकार रहने वाले हैं किन-किन चीज़ों से आपको फाइदा होगा किन-किन चीज़ों से आपको साफधन रहना होगा आपकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पपॉन जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें ज़ा दोस्तों वीडियो को आगे शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं साइराम के सच्वक्त इस वीडियो को इकलाएक अभी करें गमेंट स्वोक्स में ओम साइराम भी अवश्य लिखें जैसे साइराम का शिर्वाद आपको शिर्प्राप्त हो सकें चटे दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए चार अगस्त से दस अगस्त यानि किन साथ दिनों का यह महत्पपोन समय दोस्तों यह समय आप अपने वहवार तथा म्रदु भासिता द्वारा खराब संबंदों को सुधार ने में सफल रहेंगे आपकी सकारात्मक सोच जैसे भाग्य की अपेक्षा कर्म पर विश्वास करना आपके लिए श्वाबाविक ही उत्तम परिस्तितियां उत्पन करेगी घर में कोई धर्मिक आयोजन भी हो सकता है दोस्तों यह समय पिछले कुछ समय से चली आ रही बादाओं को दूर करने में आप सफल रहेंगे जिससे आप में आत्म संतुष्टी का भाववी रहेगा राजनितिक वे सामाजिक गतिविदियों में विसेस योगदान रहेगा एक खास मुकाम भी आपको इस समय हासिल होगा समय मान वे प्रतिश्ठ वर्दक है धर्म कर्म वे आध्यत्मिक कार्र के प्रती रुची रहेगी वे विसे धर वे दुनियादारी के बीच बहतरीन संतुलन बना कर रखेंगे दोस्तो यह समय उधार दिये हुए किसी पैसे का कुछ हिस्सा आपको वापस मिल सकता है अपनी दिन चरिया को विविस्तित रखते हुए अपनी विसेस प्रतिबा को जागरित करने में समय व्यातीत होगा विसेस कर ग्रहनियां स्वैम को साबित करने में सफल रहेंगी विध्यार्तियों को अपनी परिक्षा में सफल ताहसिल होगी बड़े वुजुर्गों का इसने और आशिरवाद आपको सदे बना रहेगा किसी जवतमंद मित्र की मदद करने से मन में खुसी रहेगी दोस्तो अपने उसलों वे सिद्धांतों के साथ किसी भी तरह का समझोता ना करना आपको मजबूत बना कर रहेगा दोस्तो यह समें अपनी समझबूज वे बुद्धी मता के दुआरा अपने कारों को सुचारों रूप से संपन करने में आप सफल रहेंगे कार को योजनाबद तरीके से करना आपको विसेश सफलता प्रदान करेगा घर में मित्रो या महमानों का आगमन होगा तथा सभी सदस्य आपसी मेल जोल का लुप्त उठाएंगे दोस्तो साति सात इस समय कभी कभी आपका मन मोजी स्वभाब दूसरों के लिए परिशानी का कारण बन सकता है घर में परिवारिक सदस्यों के साथ किसी चोटी सी बात को लेकर गलत फहमी उत्पन हो सकती है जिसकी वजह से किसी बहरी व्यक्ती का हस्त छेप हो सकता है दोस्तो यह समय ध्यान रखिये कि कोई अपना ही नजदी की मित्र धोका या फिर ठगी कर सकता है युवा वर्ग की अपने केरियर के प्रती लापरवाही भविष्य के लिए नुकसान दैक रहेगी इसलिए सावधानी रखना आपके लिए अतियावशक है दोस्तो यह समय किसी नजदी की मित्र की नकारात्मक गतिविदी से आपको आगात या फिर धक्का लग सकता है गाड़ी या मकान संबंदित कागजाद आप बहुती समाल कर रखे दोस्तो कभी कभी किसी विशेस विशे को गहराई से जानने की इक्षा आपको अपने लक्षे से भटका सकती है थोड़ा सावधान रहें परंतु जादा आत्मकेंद्रित होने से इसका नकारत्मक असर आपके व्यक्तिकत तथा परिवारिक जीवन पर पढ़ सकता है किसी धार्मिक उतसव में गरत फहमी की वज़े से किसी के साथ कहा सुनी हो सकती है इसलिए अपने वहवार को सयमित बना कर रखना आपके लिए अति आवशक है दोस्तो यह समय अपने भाई भेनों के साथ संबंद मधुर बना कर रखें क्योंकि किसी प्रकार की कहा सुनी हो सकती है विध्यार्तियों का ध्यान अपनी पढ़ाई से बटक कर व्यर्थ के कारों में लग सकता है जिससे कोर्स पूरा करने में दिक्कत आ सकती है विध्यार्ति लोग अपनी पढ़ाई के प्रती किसी प्रकार का समझोता ना करें अन्यता रिजल्ट खराब हो सकता है अपने स्वयभाव को सहज वे संतुलित बना कर रखें क्योंकि गुस्से से परस्तितियां और अधिक बिगर सकती हैं कानूनी काम में भी आप ना उल्जें साफधन रहें दोस्तो बात करें लव लाइफ के नजरिये से तो यह समय पती पतनी के बीच एहम का टकराव हो सकता है परन्तु समय रहते आप नकारत्मक परस्तियों को काबू में पा लेंगे जिससे पती पतनी में नजदी कियां बढ़ेंगी विवा सम्बंदित कारों में व्यस्तता भी बनी रहेगी दोस्तो साथि साथ अत्यादिक व्यस्तता के कारण परिवार पर आप ध्यान नहीं दे पाएंगे परन्तु जीवन साती का सयोग परिवारिक वातावरण को उचित बना कर रखेगा पती पत्नी के आपसी संबंद अच्छे रहेंगे प्रेम संबंदों में भी प्रेगड़त आएगी दोस्तो बात अगर आपके वेवेशाय और केरियर की करें तो इस समय आपकी कोई ऐसी बात उजागर हो सकती है जिससे आप गोपनिय रखना चाते थे वेवेशाय क कार रहें अभी लंबित ही रहेंगे नौकरी पेसा लोगों को भी आफिस से संबंदित कोई भी नजदी की यात्रा करनी पड़ सकती है जिससे आपको अधिक लाब पहुँश सकता है दोस्तो गर छेतर में किसी विशेश व्यक्ति से मुलाकात आपकी तरक्की वेजीत के लिए सहिक रहेगी नौकरी में अपने टारगेट को पाने में आपको कामिया भी भी हासिल होगी दोस्तो किसी के साथ शाजेदारी करते समय नुकसान फायदे की इस्तितियों पर भी अवश्य से विचार विमर्स करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो साथी साथ इस समय किसी प्रकार की वेवसाई के परतिस परदा में आपकी हार हो सकती है परन्तु इस तनाव को आप अपने उपर हावी होने ना दें तता धहरे पूरवक अपने अन्य कारों के प्रती समर्पित रहें अवश्य ही आपको सफलता प्राप्त होगी नौकरी में प्रोमोशन या फिर ट्रांसफर के आपके लिए योग बन रहे हैं दोस्तो यह समय कर्यचित्र में कारों के बीच बीच में कुछ रुकावटे आ सकती हैं जिनकी वज़े से ओडर आदी पूरा करने में विलंब हो सकता है करमचारियों की गतिविद्यों को आप नजर अंदाज ना करें वे लोग किसी प्रकार की राजनिती उत्पन कर सकते हैं साफधान रहें दोस्तो साथी साथ यह समय मसीनरी वे तेल सम्मंदित व्यवसाय भरपूर मुनाफे कमाने की इस्तिती में हैं इसलिए पूरा ध्यान अपने काम पर ही केंदिरित रखें परन्तु हर काम में पेपर सम्मंदित कारों को पूरी तरह व्यवस्तित रखना आपके लिए अति आवशक है किसी प्रकार की इंक्वारी आदी बैठ सकती हैं साफधान रहें दोस्तो साथि साथ खान पान से सम्मंदित व्यवसाय धीरे धीरे व्यवस्तित होंगे अपने काम के क्वालिटी में और अधिक सुधार लाने की आपको आवशक्ता है जो आपके लिए बहुती फैदेबंद साबित होगा दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय आपका स्वास्थ उत्तम रहेगा किसी प्रकार की चिंता आप ना करें वाहन या मसीन सम्मंदित उपकरणों का सावधानी पूरुवक आप उपियोग करें क्योंकि किसी प्रकार की चोट या फिर एक्सिडेंट की आसंका बन रही है दोस्तों साती सात यूरीन इंफेक्शन जैसी समस्या उत्पन हो सकती है तरल प्रधारतों का अधिक से अधिक आप सेवन करें गलत खान पान की वज़े से गैस वे पेट खराब होने जैसी समस्या उत्पन हो सकती है प्रधारतिक चीजों को अधिक से अधिक सेवन मिलाएं जो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा